पिछले वीडियो मैंने आपको maximum bending moment निकालते के लिए concept होता है कि different types of load अगर move कर रहे हैं किसी भी बीम पर तो किसरे से maximum bending moment निकालते है राटा सेक्षन और या फिर एंद बीम उन पर इसकुछ निमेरकल्स देखेंगे इसमें वाजा गोश्चिन दिखिए आप तू यहां पर two wheel यहां पर क्या करेंगे और इसको लिफ्ट कर देंगे यहां इन्टो वी वाई एल्ड इसके तो एंटो वी वाई एल जानी 4 इंटो 6 वाई 10 इकोल टो 2.4 हो जाएगे तो maximum load को maximum ordinate प्लेस करेंगे तो 10 कि न्यूटन जोड जब शी पर आएगा तो 5 कि न्यूटन जोड टू मीटर आगे होगा तो वहां पर हमारा जो प्लेस करेंगे तो वहां से मारा जाएगा 1.6 तो मैं अग्सम बेंडिंग मुमेंट जो है वह जाएगा 10 इंटो 2.4 प्लेस 5 इंटो 1.6 इकोल टू 32 कि न्यूटन मीटर इसी तरह से सब्सक्राइब करते हैं तो मैंने आपको पिछले वीडियो में जैसे की बताया था कि अगर मैं यूडियल सब्सक्राइब करते हैं तो ग्रेमें अग्षे को सब्सक्राइब कर दो टूटन टीमारो टू सिक्स राइट ऑनी चाहिए लिया चाहिए इसके निकाल जाएंगे बन पॉइंट डिस्टेंस पे वह जाएगा तुम्हारा बन पॉइंट इस चेज़ेंगे तो मैस्मीम बेंडिंग मूंट फाइंड आउट करने के यहां पर दो ट्रपेजियम दिख रहे हैं आपको तोनों का एरिया जेके एड कर देंगे ट्रपेजिय पॉइंट 6 किलोटन मीटर अब इससे हमारा थीसरा कोश्चन है थीसरे कोश्चन में जो हैं एक दूसरे डिस्टेंस में त्री मिटर स्पर्ट बेमिस्पन 24 मेटर मैंक्सिम्टी मूंट्ट करना है 18 मीटर फ्रम लेट सपोड तो सब्सक्राइंगे 18 मीटर फ्रम याप्त सपो सब्सक्राइब करेंगे इंटो भी वाई एल से तो इंटो भी वाई एल जो होगा वारा शेक्ट शेक्ट टू एटीन वाई 24 तो मादब 4.5 आजाएगा अब हमारा यह फाइंड आट करना है कि जो मैंसमों ओडनेट है उस पर कौन सा लोड प्लेस करना तो इसके जिए वीडिय सब्सक्राइब करेंगे और जहां पर हमारा इसी पॉर्शन में अगर एवरेज है लैस या इकॉल टू हो जाता है एवरेज जोड़न सी भी वह उस लोड को हम सी पॉइंट पे प्लेस करतेंगे जैसे कि इस टेबल से आपको समझ में आ जाएगा इसमें क्या थ्री किलो न्य हो जाएगा 3 by 6 तो अभी तो हमारा यह 15 by 18 जो जाएदा 3 by 6 है सेकेंड फॉर्ट न्यूटन लोड भी क्रॉस कर गया तो हमारा एवरेज लोड़न एसी हो जाएगा 6 सब्सक्राइब कर देंगे लोड कर देंगे लोड कर देंगे लोड कर देंगे और नेट से सब्सक्राइब करते हैं और बेंडिंग में बेस्ट कुछ और निमेटल सेखेंगे नेक्स्ट वीडियो में